kvs की तरफ से एक और न्यू notification यहाँ पर रिलीज़ हुआ है वैकेंसी को लेकर के, और इसमें जो वैकेंसीज हैं वो prt, tgt, pgt and non teaching, means teaching and non teaching दोनों ही तरह की वैकेंसीज ऑल इंडिया लेवल पर यहाँ पर वैकेंसी बताई गई है। जो नोटिस आया है उसमें ऑल इंडिया में किस kvs में, यानी आपके जो स्टेट में जितने भी kvs रहेंगे उन सभी में कितनी पो-, किस पोस्ट पर कितनी वैकेंसीज हैं, ये पूरा इंफॉर्मेशन आपको kvs की वेबसाइट पर latest notice, अ, रिलीज हुआ है जिसमें आपको बताया गया है। और ये 230 पेजेस का पीडीएफ है जिसमें वैकेंसीज के बारे में बताया गया है। सो न्यू notification है। चलिए मैं आपको वो नोटिस बताती हूँ, उसके बाद हम आगे बात करेंगे। और हाँ, अगर आप वैकेंसीज यानी kvs की जो teaching and non teaching post vacancies का वेट कर रहे हैं तो video को एंड तक जरूर देखिएगा। और video अगर आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल रहता है, video को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूँ आस्था, वेलकम करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So यहाँ पर आप ये नोटिस देख रहे हैं, ये टेंटेटिव वैकेंसी नोटिस यहाँ पर रिलीज़ किया गया है और आप इसको यहाँ देख सकते हैं। मैं आपको जूम करके बता देती हूँ। यहाँ पर ये आप देखेंगे tentative vacancy positions of teaching staff up to PGT, यानी tgt में जो टीचिंग पोस्ट जो रहेंगी वो prt, tgt and pgt तक की, साथ में non teaching staff up to aso, aso post तक नॉन जो नॉन टीचिंग स्टाफ रहेगा, जिसमें कि आपकी छोटी से छोटी पोस्ट ग्रुप डी की पोस्ट आ जाती है, ग्रुप सी की पोस्ट आ जाती है, aso पोस्ट तक की सभी की वैकेंसी डिटेल यहाँ पर बताई गई है। और ये जो वैकेंसी डिटेल है ये 30 जून 2023 तक जो वैकेंसीज हैं उनका यहाँ पर डेटा दिया गया है। अब ये 230 पेजेस का पीडीएफ है, आप यहाँ देख सकते हैं। अल्फ़ाबेटिकली यहाँ पर, अ, जो स्टेट हैं वो यहाँ बताई गई हैं, region name, section code, section name दिया गया है, पोस्ट कोड दिया गया है, किस पोस्ट के लिए कहाँ पर कितनी वैकेंसीज हैं, पोस्ट का नेम है, सब्जेक्ट का नेम है एंड वैकेंट पोजीशन यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो टोटल यहाँ पर आप जैसे पहले तो यहाँ देखिए अहमदाबाद, ये अहमदाबाद की ही लिस्ट यहाँ चल रही है और आप नीचे भी देखते जाएंगे अहमदाबाद की ही यहाँ चल रही है। देखिए कितने, अ, पेजेस, 7 पेजेस हो गए हैं, लेकिन अभी भी यहाँ पर अहमदाबाद की लिस्ट चल रही है। इस तरह से 230 पेजेस हैं। यहाँ बेंगलुरु, अ, बेंगलुरु आ गया है, ये अहमदाबाद, यानी 9 पेजेस, 9 जो पेज है, 9th page, वहाँ तक आपको अहमदाबाद की वैकेंसीज दिखेंगी, किस पोस्ट के लिए, किस kvs में कितनी वैकेंसीज हैं, किस सेक्शन का नेम दिया गया है। इसी तरह से आप पूरा चेकआउट कर सकते हैं आपके स्टेट में, आपकी डिस्ट्रिक्ट में, जहां भी kvs की वैकेंसीज यहाँ बताई गई हैं। अब देखिए ये जो वैकेंसी है ये टेंटेटिव वैकेंसी डेटा यहाँ पर इन्होंने प्रोवाइड किया है कि अभी 30 जून 2023 की कंडीशन में, यानी इस डेट तक kvs में, किस kvs में कितनी वैकेंसीज हैं किस पोस्ट के लिए। तो अभी हो सकता है ये जो वैकेंसी डिटेल यहाँ पर दी गई है इनमें से कुछ पोस्ट फिल हो जाएं, कुछ, अ, प्रमोशन के थ्रू, अ, फिल हो सकती हैं एंड डायरेक्ट, अ, रिक्रूटमेंट बेसिस हो सकती हैं। अब ऐसे में ये जो अभी लेटेस्ट 16 जुलाई यानी कल ये नोटिस रिलीज़ हुआ है। तो 16 जुलाई को ये नोटिस रिलीज़ किया गया है। ऐसे में आपको बताया गया है कि कितनी वैकेंसीज इसमें है। अब ये जो वैकेंसी फिल होती है इसके बाद हो सकता है कि 2023 के लास्ट में आपको kvs की तरफ से एक और notification देखने को मिले teaching and non teaching post के लिए, क्योंकि अभी जो भर्ती रहेगी उसके थ्रू अगर वैकेंट पोस्ट जो वैकेंसी रिलीज़ हुई है उसके बाद जो वैकेंसी फिल हो सकती थी तो उसके बाद ये ब्यौरा यहाँ जो डेटा प्रोवाइड किया गया है इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं थी, लेकिन यहाँ पूरा टोटल वैकेंसीज बताई गई हैं कितनी है। अब ऐसे में हो सकता है कि इसमें काफ़ी जो पोस्ट हैं वो वैकेंट रह जाएं और उनके लिए उनको फिल करने के लिए फिर से अलग से नोटिस रिलीज़ किया जाए। देखिए मैं आपको इसके ऑफिशियल साइट पर लेकर चलती हूँ, वहाँ पर आप किस तरह से इसका नोटिस देख सकते हैं वो आप देख लीजिएगा। तो ये यहाँ पर हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गए हैं और ऑफिशियल साइट से जब आप नीचे जाएंगे तो अनाउंसमेंट में आप ये 60 नंबर का देख रहे हैं, हम इसको पूरा ओपन कर लेते हैं, रीड मोर करेंगे तो आपके सामने ये पूरा ओपन हो जाएगी एंड इसमें आप देख सकते हैं, ये देखिए tentative vacancy, tentative vacancy as on 30 June 2023 and ये 16 जुलाई 2023 कल ये नोटिस यहाँ पर रिलीज़ किया गया है। तो इसमें वैकेंसीज कितनी है, 230 पेजेस का है वैकेंसी। आप देख लीजिएगा आपके स्टेट के हिसाब से कहाँ पर कितनी वैकेंसीज हैं। कुछ वैकेंसी यहाँ पर फिल हो सकती हैं, लेकिन अगर आ, कुछ पोस्ट अगर पूरी तरह से फिल नहीं होती हैं, पोस्ट वैकेंट रह जाती हैं, तो लास्ट 2023 तक आपको kvs की तरफ से एक और notification देखने को मिल सकता है। और जैसे ही notification रिलीज होगा मैं आपके लिए video जरूर अपलोड करूंगी। साथ में अगर आप चाहते हैं kvs में नॉन टीचिंग पोस्ट पर भर्ती या टीचिंग पोस्ट पर भर्ती, तो kvs में आप prt, pgt, tgt कैसे बनते हैं, क्या प्रोसेस रहती है, बीएड किसके लिए रिक्वायरमेंट है, सीटेट किसके लिए ज़रूरी है, सभी पर video अपलोड है। नॉन टीचिंग पोस्ट जिसमें कि क्लर्क की पोस्ट आप किस तरह से क्लर्क बन सकते हैं kvs में, इसके अलावा aso आप कैसे बन सकते हैं, और भी अदर पोस्ट हैं जिन पर मैंने video अपलोड किया हुआ है। सो आप एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, आपको डिटेल इंफॉर्मेशन के साथ video अपलोड है, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी किस पोस्ट के लिए क्या रिक्वायरमेंट है। उसके बाद अगर आपको लगता है कि आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो इसकी वेबसाइट पर अपडेट रहिएगा, या channel को subscribe नहीं किया है तो channel को subscribe करके बेल आइकन का जो ऑप्शन है उसको जब आप क्लिक करेंगे तो ऑल ऑप्शन का एक ऑप्शन आपके सामने आएगा, उसको आप प्रेस कीजिएगा। उसी को प्रेस करने के बाद आपको मेरे सारे वीडियोस के notification टाइम से मिल सकेंगे, क्योंकि ऐसा देखा गया है कि वीडियोस के notification सभी जो सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने भी subscribe किया हुआ है, बेल आइकन प्रेस किया हुआ है, उन सभी को सारे नोटिफिकेशंस रिसीव नहीं हो रहे हैं। तो इसका एक कंडीशन या एक कारण ये भी हो सकता है कि आपने ऑल ऑप्शन को प्रेस ना किया हो। सो ऑल ऑप्शन को प्रेस करके रखेगा। ओके, एंड I hope आपको ये video पसंद आया हो। अगर video helpful रहा हो तो video को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.